एक सियार ने बताई शेर को तीन बातें, शत्रु की पहचान कैसे करें, किस जगह पर एक दिन भी नहीं रुकना चाहिए। एक सियार ने बताई शेर को तीन बातें, कौन से लोग शत्रु का काम करते हैं। नंबर दो, दुश्मन कब पैदा होते हैं। नंबर तीन, किस जगह पर अधिक समय तक नहीं ठहरना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में दी जाने वाली जानकारी आपके जीवन में बहुत काम आने वाली है। कहते हैं शत्रुओं का कोई पता नहीं होता कब और किस बात पर पैदा हो जाएं। आपका शत्रु छोटा हो या फिर बड़ा, उसका काम आपको हानि पहुंचाना ही होता है। वो कभी आपका भला नहीं सोचेगा। यदि कभी भला सोचेगा भी तो भी वो आपका बुरा करने के लिए ही सोचेगा। दोस्तों, शत्रु हमेशा दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यक्ष, दूसरे अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष उसे कहते हैं जो आंखों के सामने हो, आप उसे देख सकें। अप्रत्यक्ष उसे कहते हैं जो पीठ पीछे रहकर दांव निकालते हों। प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष शत्रु बहुत खतरनाक होता है। सामने होकर जो वार करता है उसका वार तो दिखता है, पर अप्रत्यक्ष रूप से जो वार करता है उसका वार बहुत हानि पहुंचाता है। अब सवाल ये है कि इन शत्रुओं से हम अपना बचाव कैसे करें, इनकी पहचान कैसे करें जिससे हम उनकी चोट से बच सकें। तो दोस्तों, इस कहानी को बिना स्किप किए अंत तक जरूर सुनना, लेकिन उससे पहले आप अपनी पूरी सच्ची श्रद्धा से कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। हे लक्ष्मी माँ, जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करे और इस वीडियो को लाइक करे, उसके घर में कभी भी धन की कमी ना रहे, उसका पूरा परिवार हमेशा हंसता मुस्कुराता कुशल मंगल रहे। भीष्म पितामह कहते हैं, युधिष्ठिर, पूर्व काल में पुरिका नाम की नगरी थी जो धन धान से संपन्न थी। इस नगरी का पौरिक नाम का एक राजा था जो बड़ा ही क्रूर और नीच प्रवृत्ति का था। वो राजा सदैव दूसरे प्राणियों की हिंसा में लगा रहता था।
मरने के बाद उसे अगला जन्म श्याम योनि में प्राप्त हुआ, परंतु उसे सियार शरीर में भी अपना पिछला जन्म याद था। वो अपने पूर्व जन्म के नीच कर्मों को याद करके बहुत दुखी होता था, इसलिए वो सियार होकर भी अन्य जानवरों की तरह हिंसा नहीं करता था। उसने सत्य बोलने का एक नियम बना लिया था। वो 24 घंटे में एक बार भोजन करता था, वो भी वृक्षों से अपने आप टूटकर गिरे हुए पके फलों का। उसका जन्म एक शमशान भूमि में हुआ था, इसलिए वो अधिकतर शमशान में ही रहता था। उसका इस प्रकार का सदाचरण और पवित्रता उसकी जाति वालों को पसंद नहीं आती थी। वे उसे रोजाना समझाने का प्रयास करते थे कि देख भाई, तू एक सियार है, तू इस प्रकार साधु संतों की तरह क्यों रहता है? तू मांसाहारी है और शमशान भूमि में रहता है। तुझे अपने स्वभाव के अनुसार कार्य करना चाहिए, जैसे हम रहते हैं तू भी इसी तरह रहकर यदि शिकार के लिए नहीं मारना चाहता है तो ना सही, तेरे लिए भोजन हम ला दिया करेंगे, कम से कम तू उसे खा तो सकता है। हम लोग अपने पूर्वजों के जमाने से मांस पर ही निर्भर रहते आए हैं, तुझे भी अपनी जाति भाई बंधुओं की तरह से ही रहना होगा। अपने रिश्तेदारों की बात सुनकर सियार कहने लगा, भाई तुम्हें पता है हमारी जाति वालों को लोग घृणित और निम्न दृष्टि से देखते हैं। अन्य जाति के जीव हमारे बुरे व्यवहारों के कारण ही हमारा विश्वास नहीं करते। अच्छे स्वभाव और अच्छे आचरण से ही कुल प्रतिष्ठा बढ़ती है। मैं ऐसे कर्म करना चाहता हूँ जिससे हमारे वंश का यश बढ़े। आप लोग कह रहे हो कि मैं शमशान में रहता हूँ इसलिए बुरे कर्म करूँ, तो सुनो, आश्रम बनाकर रहना है, धर्म में काण हो ऐसी बात नहीं है। कोई भी शुभ कर्म आश्रम से नहीं, आत्मा की प्रेरणा से होता है। अगर कोई पाखंडी आश्रम में रहकर अगर गौ हत्या करे तो क्या उसे सही ठहराया जा सकता है? तो क्या उसे पाप नहीं लगेगा? अगर कोई आश्रम से हटकर शमशान में रहकर गोदान करता है, सुकर्म करता है, तो क्या उसे पुण्य नहीं मिलेगा? हे भाइयों, तुम लोगों की जीविका पाप और असंतोष से भरी हुई है।
हमने अपनी वृत्ति को निंदनीय और दूषित बना लिया है। इससे हमारा कभी कल्याण नहीं होगा और हम सदैव पशु ही बने रहेंगे। दोस्तों, वो सियार अपने पास आने वालों को सदैव इसी तरह उपदेश देकर समझाकर लौटा देता था। कुछ सियार उस पर हंसते भी थे, कुछ उसकी प्रशंसा भी किया करते थे। उसके साधु स्वभाव की चर्चा बड़े दूर दूर तक फैल चुकी थी। एक दिन जंगल के राजा शेर ने सुना कि शमशान में एक बड़ा ही बुद्धिमान और सज्जन भक्त सियार रहता है, तो वह उससे मिलने के लिए चला आया और उसे अपना मंत्री बनने का आग्रह किया। उसे सिंह ने कहा, हे भद्र, तुम हमारे साथ रहकर मनमाने भोग भोगो और आनंद की जिंदगी जियो। हाँ, एक बात का ध्यान रखना, हमारी जाति वालों का स्वभाव थोड़ा कठोर होता है। यदि तुम कोमलता पूर्वक व्यवहार करते रहे और हमेशा हमारे हित साधन में लगे रहे तो तुम्हारा भी जीवन आनंद से कट जाएगा। आपको मंत्री बनाने का हमारा उद्देश्य इसलिए है क्योंकि आप ज्ञानी हैं और आप ईमानदार भी हैं। वैसे तो आपकी जाति के लोग बड़े ही धूर्त होते हैं। दोस्तों, शेर की बात सुनकर साधु स्वभाव वाले सियार ने उत्तर दिया, सिंहराज, आपको शुद्ध चरित्र वाले सहायक की तलाश है। मैं आपकी सोच की तारीफ करता हूँ। आपके लिए चाहिए कि जिनका आपके प्रति अनुराग हो, जिन्हें नीति का ज्ञान हो, जो मैत्री कराने में कुशल हो, जो विजय पाने के अभिलाषी हो, लोभ से रहित हो, बुद्धिमान हो, आपके हितैषी और उदार हृदय वाले हों, ऐसे लोगों को ही आप अपना मंत्री नियुक्त करें। आप मेरे लिए जो सुविधाएं दे रहे हैं, मुझे उनकी इच्छा बिल्कुल नहीं है। मैं सुखों की दुनिया से दूर रहना चाहता हूँ और यदि मैं आपका मंत्री बन भी गया तो आपके पुराने नौकर चाकरों से मेरे विचार नहीं मिलेंगे। वे दुष्ट स्वभाव वाले जीव हैं। जब उनकी इच्छा अनुसार मैं काम नहीं करूँगा तो वे आपको मेरे खिलाफ भड़काएंगे। उनको मेरे अधीन रहकर काम करना अच्छा नहीं लगेगा। दूसरा, मेरा स्वभाव बिल्कुल अलग है। मैं अपने शत्रुओं पर भी कठोरता का व्यवहार नहीं करता। दूसरी बात, राजा के पास रहने से सदा भय ही भय रहता है। कई बार निर्दोषों और ईमानदार सेवक दुष्ट कर्मचारियों के द्वारा लगाए गए कलंक से राजा द्वारा मरवा दिए जाते हैं। हे सिंहराज, यदि आपको फिर भी मुझे ही मंत्री बनाना है तो मेरी एक शर्त है।
मेरे मित्रगणों का आप सदा सम्मान करेंगे, उनके हित भरी बातें सुनेंगे। मैं आपके दूसरे मंत्रियों के साथ कभी परामर्श नहीं करूँगा और भोजन में कभी मांस भक्षण नहीं करूँगा। एकांत में सिर्फ आपके साथ अकेला ही मिलूँगा और आपके हित की बातें बताऊँगा। मुझसे सलाह करने के बाद यदि आपके पुराने मंत्रियों की भूल भी साबित हो जाए तो भी आप उन्हें प्राणदंड नहीं देंगे। कभी क्रोध में आकर मुझ पर हमला नहीं करेंगे। सियार की सारी शर्तों को शेर ने मान लिया और उसे अपना मंत्री बना लिया। अब तो सियार का खूब आदर सत्कार हुआ। प्रत्येक कार्य में सियार की खूब प्रशंसा होने लगी। हर एक कार्य शेर सियार से पूछकर ही करता था। सियार की अत्यधिक इज्जत होती देख शेर के पहले वाले सेवक दिन रात जलने लगे। उस साधु सियार से वे रात दिन द्वेष करने लगे। सियार के आदेश अनुसार उन्हें चलना पड़ता था, इसलिए कभी भी मनमानी नहीं कर पाते थे। यह बात उन्हें और भी ज़्यादा अखरती थी। वे सियार को रास्ते से हटाने की योजना बनाने लगे। वे सारे मिलकर झुंड बनाकर सियार के पास आते हैं और अपनी मित्रता जताते हुए उसे भी बुरे कामों में लिप्त होने के लिए प्रेरित करते हैं। दोस्तों, सियार के आने से पहले उनका रहन सहन कुछ और ही था। दूसरों की वस्तु छीनकर स्वयं उसका उपभोग करते थे, किंतु अब उनकी दाल नहीं गलती थी। वे बेबस थे उस सियार के कारण, क्योंकि सियार ने बड़े ही कठोर नियम बना रखे थे, कई तरह की पाबंदियां लगा रखी थी। वे सब चाहते थे कि सियार भटक जाए, इसलिए तरह तरह की बातों में उसे फुसलाते और बहुत सा धन देने का लोभ दिखाते थे। दोस्तों, मगर सियार बड़ा बुद्धिमान था, वो उनके चक्रों में नहीं आया, उसने धैर्य नहीं छोड़ा। तब उन सब नौकरों ने मिलकर उसका नाश करने की शपथ खाई और सब मिलकर इसके लिए प्रयत्न करने लगे। एक दिन उन्होंने शेर के खाने के लिए जो मांस तैयार करके रखा था उसे उसके स्थान से चुरा लिया और सियार की मांद में ले जाकर रख दिया। सियार ने मंत्री पद पर आते समय शेर से पहले ही ठहरा लिया था कि राजन, यदि तुम मुझसे मित्रता चाहते हो तो किसी के बहकावे में आकर मेरा विनाश मत करना। मित्रों, उधर शेर को जब भूख लगी और वह भोजन के लिए उठा तो उसके खाने के लिए रखा हुआ मांस नहीं दिखाई दिया। शेर ने चोर का पता लगाने के लिए अपने नौकरों को आज्ञा दी। तब जिनकी यह करतूत थी उन्हीं लोगों ने शेर से उस मांस के बारे में बताया कि महाराज, अपने को बड़ा बुद्धिमान और पंडित मानने वाले सियार महोदय ने ही आपके मांस का अपहरण किया है। सियार की यह चपलता सुनकर शेर गुस्से से भर गया और उसको मार डालने का विचार करने लगा। उस समय सियार के प्रतिकूल कुछ कहने का मौका देखकर पहले के मंत्री लोग शेर से कहने लगे, राजन वह तो बातों में ही धर्मात्मा बना हुआ है, परंतु स्वभाव का बड़ा कुटिल है, भीतर का पापी है, ऊपर से धर्म का ढोंग बनाए हुए है, उसका सारा आचार विचार दिखावे के लिए है। मित्रों, यह कहकर वे क्षण भर में ही उस मांस को सियार की मान से उठा लाए और शेर के आगे रख दिया। शेर ने उनकी बातें सुनी। जब निश्चय हो गया कि सियार ही मांस ले गया था तो उसने उसको मार डालने की आज्ञा दी। दोस्तों, शेर की यह बात जब उसकी माता को मालूम हुई तो वह हितकारी वचनों से उसे समझाने लगी और कहने लगी, बेटा, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। हमें इसमें कुछ कपटपूर्ण षड्यंत्र मालूम पड़ता है। तुम्हें इतनी जल्दी इस बात पर विश्वास नहीं करना चाहिए। कहते हैं, काम में दोष हो जाने पर जिनके मन में पाप होता है वे निर्दोष को ही दोषी बनाते हैं। किसी को अपने से ऊंची अवस्था में देखकर अक्सर लोगों को ईर्ष्या हो जाया करती है। वे उसकी उन्नति नहीं सह सकते। कोई कितना ही शुद्ध क्यों न हो, उस पर भी दोष लगा ही देते हैं। लोभी शुद्ध स्वभाव वाले व्यक्तियों से और आलसी तपस्वियों से द्वेष करते हैं। इस तरह मूर्ख लोग पंडितों से और दरिद्र लोग धनियों से द्वेष करते हैं। पापी लोग धर्मात्मा से और करूप रूप वालों से द्वेष करते हैं। विद्वानों में भी कितने ही ऐसे अविवेकी, लोभी और कपटी होते हैं जो बृहस्पति के समान बुद्धि रखने वाले निर्दोष व्यक्तियों में भी दोष निकाला करते हैं। एक और तो जब घर में सुनसान था उस समय तुम्हारे मांस की चोरी हुई। दूसरी बात, सियार कभी भी मांस का भोजन नहीं करता है। अब इन दोनों बातों पर आपको अच्छी तरह विचार कर लेना चाहिए। संसार में बहुत से असभ्य प्राणी सभ्य की तरह दिखते हैं और बहुत से सभ्य प्राणी असभ्य की तरह देखे जाते हैं, इसलिए उनकी भली भांति परीक्षा कर लेनी चाहिए। आकाश कढ़ाई के समान दिखाई देता है और जुगनू अग्नि के समान दिखाई देता है, किंतु न तो आकाश में कढ़ाई है और न जुगनू में आग। इसलिए सामने दिखाई देती हुई वस्तु की भी जांच करनी चाहिए। जो सोच विचार के बाद किसी विषय में अपना विचार प्रकट करता है, उसे कभी पछताना नहीं पड़ता है। राजा के लिए किसी को मरवा डालना कोई बड़ा काम नहीं है, मगर इससे उसकी बड़ाई कभी नहीं होती। शक्तिशाली पुरुषों में यदि क्षमा हो तभी उनकी प्रशंसा होती है, उसी से उनका यश बढ़ता है। शेरनी बोली, बेटा सोचो तो, तुमने स्वयं ही सियार को मंत्री के आसन पर बैठाया है और तुम्हारे सामंतों में भी इसकी खूब ख्याति बढ़ गई है। ऐसा सुपात्र मंत्री बड़ी मुश्किल से मिलता है। ये तुम्हारा बड़ा हितैषी है, इसलिए तुम्हें इसकी रक्षा करनी चाहिए। जो दूसरों के मिथ्या कलंक लगाने पर निर्दोष को भी अपराधी मानकर दंड देता है, वो राजा दुष्ट मंत्रियों के साथ रहने के कारण शीघ्र ही मौत के मुंह में चला जाता है। दोस्तों, शेर की माता इस प्रकार उपदेश दे ही रही थी, उसी समय शत्रुओं के झुंड से एक धर्मात्मा जानवर उठकर आया और शेर को सारी बात बताई। उसने जिस प्रकार यह कपट लीला रची गई थी उसका सारा भंडा फोड़ दिया। इससे शेर को सियार की सच्चाई का पता चल गया। अब तो शेर को अपने किए पर पश्चाताप होने लगा। उसने मंत्री सियार का बहुत बड़ा सत्कार किया और अत्यंत इस स्नेह के साथ उसे बार-बार गले से लगाया। सियार नीति शास्त्र का जानने वाला था। उसने शेर की आज्ञा लेकर उपवास करके प्राण त्याग देने का विचार किया। शेर ने उसे ऐसा करने से रोका और उसका भली भांति आदर सत्कार किया। उस समय स्नेह के कारण उसका चित्त विकल हो रहा था। मालिक की यह अवस्था देखकर सियार का भी गला भर आया और उसे प्रणाम करके गदगद कंठ से बोला, राजन, पहले तो आपने मुझे सम्मान दिया और पीछे अपमानित कर दिया, शत्रु की स्थिति में पहुंचा दिया। अब मैं आपके पास रहने के योग्य नहीं हूं। जो अपने पद से हटाए गए हैं, सम्मानित स्थान से नीचे गिरा दिए गए हैं, जिनका सर्वस्व छीन लिया गया हो, जो दुर्बल हो, लोभी, क्रोधी, डरपोक हो, जिन्हें धोखे में डाला गया हो, जिनका धन लुट गया हो, जिन्हें क्लेश दिया गया हो, ऐसे सेवक शत्रुओं का काम सिद्ध करते हैं। आपने परीक्षा लेकर योग्य समझकर मुझे मंत्री के आसन पर बैठाया था और फिर अपनी की हुई प्रतिज्ञा को तोड़कर मेरा अपमान किया है। ऐसी दशा में अब आपका मुझ पर विश्वास नहीं रहेगा और मैं भी आप पर विश्वास न होने से उद्वेग में पड़ा रहूंगा। आप मुझ पर संदेह करेंगे और मैं सदा आपसे डरता रहूंगा। इधर दूसरों के दोष ढूंढने वाले, इनका मुझ में तनिक भी स्नेह नहीं है। इन्हें संतुष्ट रखना भी मेरे लिए बहुत कठिन काम है।
प्रेम का बंधन जब एक बार टूट जाता है तो उसका जुड़ना मुश्किल हो जाता है और जो जुड़ा हुआ होता है वो बड़ी कठिनाई से टूटता है, किंतु जो बार बार टूटता और जुड़ता रहता है उसमें प्रेम नहीं रहता। राजाओं का चित्त चंचल होता है, उनके लिए सुयोग्य व्यक्ति को पहचानना बहुत कठिन है। सैकड़ों में कोई एक ही ऐसा मिलता है जो सब तरह से समर्थ हो और किसी पर भी संदेह ना करता हो। दोस्तों, इस प्रकार सियार ने अपनी बातों से शेर को प्रसन्न किया और उसके बाद मंत्री पद त्याग कर वन के लिए चला गया। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि दुश्मन कब पैदा होते हैं। जिस सज्जन व्यक्ति के कारण दुष्टों को मनमानी आचरण न करने को मिल पाए तो वे सज्जन के साथ शत्रु का काम करने लगते हैं। वे उस समय उसके अप्रत्यक्ष शत्रु के रूप में पैदा हो जाते हैं। कौन से लोग शत्रु का काम करते हैं? जो अपने पद से हटाए गए हैं, सम्मानित स्थान से नीचे गिरा दिए गए हैं, जिनका सर्वस्व छीन लिया गया है, जो डरपोक हो, जिनके साथ धोखा किया गया हो, जिनका धन लूटा गया हो, जिन्हें दुख दिया गया हो, ऐसे सेवक शत्रुओं का काम सिद्ध करते हैं। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई चर्चा के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।